हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैं आपको ईवीएस के शॉर्ट नोट्स करवा रहा था, जिसमें मैंने आपको तीन इंपॉर्टेंट वीडियोस दे दी थी। तो तीन इंपॉर्टेंट वीडियोस में से अगर आपने नहीं देखी है तो नीचे मैंने उनका लिंक दे रखा है, वहां जाकर आप उन वीडियोस को देख सकते हो। जिसमें से आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट दो टॉपिक होते हैं आपका, एक होता है आपका मेला यानी कि पर्व के बारे में और दूसरा होता है आपका पर्यावरणीय कानून। यहाँ से हमेशा आपके यूपी टेट एग्जाम में देखा गया है कि ना करते करते भी आपके चार से पांच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर इन दोनों टॉपिक को आपने अच्छे से कर लिया ना तो चार से पांच नंबर के ईवीएस में क्वेश्चन आपके जरूर सेव हो जाएंगे। तो इन्हीं से रिलेटेड आपके यूपी टेट एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं उनका एक संग्रह लेके आया हूं मैं आपको इस वीडियो में। तो पहले हम बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चंस आपके पर्यावरण कानून के और फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके twenty two five to thirty questions आपके बात करेंगे हम मेले पर्व के बारे में। ओके, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रखा है कि पर्यावरण पर प्रथम सम्मेलन किस वर्ष किया गया था। तो पर्यावरण पर प्रथम सम्मेलन जो किया गया था, जो कि आप सभी को पता है, स्टॉकहोम में कराया गया था, स्वीडन में, जो कि कब से कब तक कराया गया था, तो 5 से लेकर 18 जून 1972 में ये किया गया था। तो कब होगा इसका सही आंसर? ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, 1972 में किया गया था। अब यहाँ पर काफी बच्चे सोचेंगे सर इसका आंसर क्या होगा, तो आप टेंशन मत लीजिएगा, एक बार बैठिए, पूरी 30 क्वेश्चन देखिए, आपको सारे आंसर कहीं ना कहीं देखने को मिल जाएंगे। ओके, तो जिस बच्चे ने भी इसका आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड लगाया था बिल्कुल सही आंसर था। सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रखा है कि स्टॉकहोम सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया था। तो देखो आ गया दोबारा क्वेश्चन। तो स्टॉकहोम सम्मेलन जो मैंने आपको बताया वो कहां किया गया था, वो स्वीडन में किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण के प्रथम सम्मेलन में कुल कितने देशों ने भाग लिया था। तो जो आपका पर्यावरण सम्मेलन हुआ था स्टॉकहोम में 5 से 18 जून में, तो कितने देशों ने भाग लिया था इसमें, 100, 105, 115 या फिर 119। तो जिस बच्चे ने भी इसका आंसर ऑप्शन नंबर फोर्थ लगाया होगा 119, वो बिल्कुल सही आंसर होगा। जो प्रथम सम्मेलन पर्यावरण का हुआ था उसमें कुल 119 देशों ने भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सम्मेलन में विश्व पर्यावरण दिवस मनाए जाने का निर्णय लिया गया था। तो देखो पर्यावरण दिवस इसलिए मनाया गया था जो कि आपके बेखामती की चीजें आपकी प्रदूषित हो रही थी या फिर आपकी निलंबित की जा रही थी, उन चीजों को रोकने के लिए आपका विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में अपनाना शुरू किया गया था। और जो कि आपका कब शुरू किया गया था, इसका निर्णय कब लिया गया था, तो इतनी देर से मैं आपको बता रहा हूं, स्टॉकहोम सम्मेलन जो हुआ था स्वीडन में 5-18 जून के बीच में, उसमें यह लिया गया था। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर होगा आपका कि स्टॉकहोम सम्मेलन में यह निर्णय लिया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्रीय पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय किस देश में स्थित है? तो ध्यान रखिएगा, संयुक्त राष्ट्रीय पर्यावरण जो कार्यक्रम होता है, पर्यावरण के ऊपर जो नजर रखता है, उनका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? केनिया में, ब्राजील में, स्वीडन में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वो आपके केनिया के नैरोबी शहर के अंदर स्थित है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया? तो अब यहाँ पर देखिए, ना ही पहले की बात करी गई है ना ही दूसरे की, तो अब जब भी ऐसा ना हो तो हम पहले को मानकर चलेंगे। ओके, तो पृथ्वी सम्मेलन जो किया गया था पहला वो कहाँ किया गया था? ब्राजील में, केनिया में, जापान में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिएगा, जो पहला सम्मेलन किया गया था वो ब्राजील के रियो डी जेनेरो शहर में किया गया था। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, रियो सम्मेलन का प्रमुख उद्देश्य था। तो ये जो पृथ्वी सम्मेलन किया गया था रियो डी जेनेरो में, उसको रियो सम्मेलन के नाम से भी जाना जाता है, जो कि उसका मुख्य आपका प्रमुख उद्देश्य क्या था? सभी के लिए एक ही पृथ्वी, या फिर सतत विकास, या फिर धारणीय विकास, या फिर एजेंडा 21। तो ध्यान रखिएगा, इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो था एजेंडा 21, 21 इसका बिल्कुल सही आंसर था फोर्थ। अब ये एजेंडा 21 क्या था? तो ध्यान रखिएगा, जो पृथ्वी की सुरक्षा करने के लिए, उसके पर्यावरण के, उसके जलवायु को सुरक्षित रखने के लिए कुछ 21 नियमों की एक आपकी अनुसूची बनाई गई थी। तो उसी उन 21 अनुसूची के बनाए जाने वाले नाम का रखा गया उसका नाम एजेंडा 21। ओके, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी सम्मेलन में कितने देशों ने भाग लिया? अब तो पृथ्वी सम्मेलन जो हुआ था आपका, वो उसमें कितने देशों ने भाग लिया था, जो कि रियो डी जेनेरो में हुआ था, रियो सम्मेलन भी जिसको कहा जाता है। तो उसमें कुल आपका 150, 160, 170 या 172। तो सही आंसर था आपका 172 देशों ने भाग लिया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। और ध्यान रखिएगा, किसी भी क्वेश्चन में कोई प्रकार का डाउट आ रहा हो तो इसमें से मैंने आपको मेन मेन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको सारे सम्मेलन करवाए थे, जिसका लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है और पहला कमेंट भी आपको देखने को मिल जाएगा, वहां जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण का रियो सम्मेलन आयोजित किया गया था। तो ये पर्यावरण का जो रियो सम्मेलन था वो कब आयोजित किया गया था? 22 मई, 3 जून, 5 जून या फिर 27 जून। तो इतनी देर से हम बात कर रहे हैं जो कि आपका ब्राजील में कब किया गया था, ये 3 जून को किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम भारत में कब पारित किया गया? अब देखो, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था, अच्छे से आपको सारी की सारी चीजें इसमें बताई गई थी, जो कि आपको कब किया गया था ये आपका अधिनियम के रूप में। ध्यान रखिएगा, पूछ रखा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम के रूप में कब पारित किया गया था। ओके, तो ये किया गया था 19 नवंबर 1986 को। तो मतलब ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चिपको आंदोलन कहाँ घटना हुई थी? तो ये चिपको आंदोलन की जो घटना हुई थी वो कहाँ पर हुई थी? तो ये चिपको आंदोलन आप सभी को पता है कि पेड़ों की रक्षा करने के लिए लोगों ने वहाँ के आपके आसपास के लोकल स्थानीय लोगों ने क्या करा था, अपने आप को पेड़ों से चिपक के वो खड़े हो गए थे, जो कि जिसके चक्कर में आपके काफ़ी यहाँ पर स्थानीय लोगों की जान भी चली गई थी। तो उसी को क्या कहा गया था, चिपको आंदोलन। और इसी का एक और आपका आंदोलन शुरू करा गया था साउथ साइड में, उसका नाम रखा गया था, इसी के ऊपर क्या नाम कर गया था उसका, अपिको। क्या नाम रखा था, अपिको आंदोलन, और इसका चिपको आंदोलन। बस यही था, इसी से वो प्रभावित होकर उन्होंने अपिको आंदोलन उसका नाम रखा था। तो ये चिपको आंदोलन कहाँ की घटना है, उत्तर प्रदेश की, मणिपुर की, गुजरात की या फिर मध्य प्रदेश की? तो आप सभी को पता है उत्तर प्रदेश के उत्तराखंड राज्य में इन पेड़ों को बचाने के लिए वहां के लोकल आपके जो जनजातियां थी उन्होंने अपने आप को पेड़ से क्या कर लिया था, चिपका लिया था। क्यों? क्योंकि वहां के जो स्थानीय निवासी थे उनकी जो जीवन जाति थी चल रही थी उस टाइम पर, वो पेड़ों के ऊपर ही निर्भर थी, जो कि जड़ी बूटी या फिर जंगल से ही उनका सारा का सारा आपका जो कि रिवा कह सकते हो आप कि उनको दैनिक मजदूरी वहीं से ही उनकी मिलती थी, पेड़ों से काम करके या फिर वहाँ के फसल कुछ से कुछ आपकी पत्तियों से बनाकर, टूटी हुई डालियों से बनाकर या वहाँ की जड़ी बूटियों से बनाकर अपना वो क्या करते थे, व्यवसाय चलाते थे। तो उत्तर प्रदेश के उत्तराखंड में, अगर उत्तराखंड अलग से देखने को मिले ऑप्शन में तो आप उत्तराखंड को लगाओगे, नहीं तो उत्तर प्रदेश उस समय पर आपका अलग नहीं हुआ था उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड, इसलिए आपका आंसर इसलिए उत्तर प्रदेश सही होगा। क्योंकि चिपको आंदोलन कब की बात है, तो ये करीब करीब आपकी 1973 की बात है। ओके, इसलिए वहां पर जब आपका उत्तराखंड अलग नहीं हुआ था, इसलिए अब आपका अगर ऑप्शन में उत्तराखंड अलग देखने को मिल जाए तो आप उत्तराखंड पर टिक करोगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, चिपको आंदोलन की घटना घटित हुई थी, तो अभी मैंने आपको बताई थी ये 1973 के आसपास की बात थी, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमृता देवी विश्नोई का संबंध किस राज्य से है? तो अमृता देवी विश्नोई का जो संबंध है वो कौन से राज्य से है? राजस्थान से, गुजरात से, मध्य प्रदेश से या फिर उत्तर प्रदेश से? तो सही आंसर जो होगा इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, वो है राजस्थान से, क्योंकि जो अमृता देवी विश्नोई है इन्होंने भी आपके पर्यावरण के वृक्षों को बचाने के लिए काफ़ी अच्छा अपना अपना अनुदान दिया था, जो कि आज से 300 दशक पहले की बात है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपिको आंदोलन कहां पर घटित हुआ था? देखो अभी मैंने आपको बात करी थी चिपको आंदोलन से अपिको आंदोलन, तो ये जो आंदोलन था ये बिल्कुल चिपको आंदोलन से क्या कर रखा था, प्रभावित होकर, जो कि 1973 में हुआ था, तो ये साउथ साइड की बात है, तो साउथ इंडियन की बात है, तो साउथ में कौन सा आपका राज्य पड़ता है, वो पड़ता है कर्नाटक। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर है। कर्नाटक के जो लोग थे, स्थानीय जनजाति थे, उन्होंने भी आपके पेड़ों की रक्षा करने के लिए पेड़ों से चिपक गए थे, जिसका नाम उन्होंने रखा आंदोलन का अपिको आंदोलन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, नर्मदा आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? अब ये नर्मदा नदी आपका जो नेतृत्व किया था आंदोलन का, वो किसने करा था? बाबा अमटे ने, या फिर मेघा पटेकर ने, या फिर इनमें से दोनों ने, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिएगा जो नर्मदा नदी थी उस नर्मदा नदी को बचाने के लिए, जो कि आप सभी को पता है एमपी से लेकर गुजरात तक ये पूरा का पूरा आंदोलन फैल गया था, जो कि इन दोनों के नेतृत्व में हुआ था। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नर्मदा आंदोलन की घटना हुई थी, तो आप पता चल गया आपको किसके नेतृत्व में हुआ था और ये घटना कब हुई थी? उन्नीस सौ बयासी, पिचासी, नवासी या तिरानवे में। तो क्या हो सकता है इसका आंसर? तो जिस जिस बच्चों ने भी इसका आंसर ऑप्शन नंबर 1989 लगाया होगा वो बिल्कुल सही आंसर था। ये आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, जो कि आपका पहले गुजरात से शुरू हुआ था, सॉरी एमपी से शुरू हुआ था और फैलते फैलते ये गुजरात तक चला गया था। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो इंदिरा गांधी जो आपका पर्यावरण पुरस्कार था ये उन लोगों को दिया जाता था या उन लोगों को ये मिलता था जो पर्यावरण को संरक्षण करने में उन या फिर किसी भी प्रकार का पर्यावरण को बचाने में मददगार होते थे, चाहे वो आम नागरिक हो या कोई आपका स्पेशल हो, ओके सेलिब्रिटी हो, किसी को भी दिया जाता था ये इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार, जो कि प्रारंभ कब हुआ था? तो ये हुआ था आपका उन्नीस सौ पिचासी, उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ नब्बे या उन्नीस सौ बानवे। तो जिस जिस बच्चे ने भी इसका आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड उन्नीस सौ सतासी लगाया होगा वो बिल्कुल सही आंसर है। उन्नीस सौ सतासी में यह प्रारंभ हुआ था। Okay, next question, Rajiv Gandhi पर्यावरण पुरस्कार किससे प्रदान किया जाता था? देखिए जैसे इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार था वो किसी भी नागरिक को दिया जा सकता था, लेकिन जो राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार था ये किसी भी आम आदमी को नहीं दिया जाता। ये किसको दिया जाता था? देखो आम नागरिकों को तो मैंने आपको बता दिया नहीं दिया जाता, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट तो हटाई दो। तो औद्योगिक संस्थानों को या फिर सरकारी संगठनों को या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जिस बच्चे ने लगाया होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, औद्योगिक संस्थानों को, यानी कि जो आपकी बिजनेस इंडस्ट्रीज या कंपनी वगैरह होती थी, जो कंपनी को स्टेब्लिश करने के लिए आपको भी पता होगा पर्यावरण को वो कितना नुकसान पहुंचाती है, जो कि वो जल का इस्तेमाल करते हैं और वो गंदा पानी वो नदी नालों में वो बहा देते हैं। तो जो कंपनी पर्यावरण को संरक्षण करने के लिए अपनी कंपनी को बेस्ट से बेस्ट आपका इको फ्रेंडली पर्यावरण को करने के लिए वो अपनी कंपनी को बनाती थी, उनको ये पुरस्कार दिया जाता, जो पर्यावरण का पूरा अच्छी प्रकार से ख्याल रखते थे। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण संरक्षण दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, तो कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को, 22 मई को, 3 अक्टूबर को या 26 नवंबर को। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर फोर्थ, 26 नवंबर को ये प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वन्य जीव सप्ताह प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। तो वन्य जीव जो सप्ताह होता है वो प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? एक से सात अक्टूबर या एक से सात अगस्त, एक से सात नवंबर या फिर एक से सात दिसंबर। तो कौन सा ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आंसर होगा बताइए। तो देखिए जिस बच्चे ने भी इसका आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड लगाया होगा एक से लेकर सात अक्टूबर तक, वो आपका बिल्कुल सही आंसर है। यानी कि अक्टूबर का जो पहला मंथ आपका वीक होता है, पहला सप्ताह होता है आपके अक्टूबर महीने का, उसमें आपका ये वन्य जीव सप्ताह मनाया जाता है। कैसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपका कि अक्टूबर का पहला सप्ताह या फिर एक से लेकर सात अक्टूबर भी दे सकता है डेट आपको। तो ध्यान रखिएगा पहला सप्ताह जो होगा उसमें मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद पर्यावरण की रक्षा एवं सुधार से संबंधित है? तो भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जो पर्यावरण की रक्षा और सुधार के लिए आपका संबंधित होता है? तो मैंने आपको बताया था अनुच्छेद 48 का जो था वो आपके पर्यावरण की रक्षा भी करता था, उसको सुधार करने के लिए वन एवं वन्य जीवन की रक्षा करने के लिए भी वो राज्य का उत्तरदायित्व था। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, अनुच्छेद 48। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन को किस सूची में रखा गया है? तो मैंने आपको तीन सूचियां बताई गई थी, जो कि आपको केंद्र सूची, राज्य सूची और समन्वर्ती सूची मैंने आपको बताई थी। तो इसमें पूछा जा रखा है आपका कि जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन किस आपकी सूची में रखा गया था। तो ये आपका जो रखा गया था वो रखा गया था आपका समन्वर्ती सूची में। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर है। चाहे वन हो, वन्य जीव एवं पक्षियों की रक्षा हो, आर्थिक व सामाजिक नियोजन हो, जनसंख्या नियंत्रण या परिवार नियोजन हो, वो सारी की सारी चीजें कहाँ रखी गई थी? समन्वर्तीय सूची में, कॉन्करेंट लिस्ट में। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में जैव विविधता एक्ट कब पारित किया गया था? तो जैव विविधता एक्ट जो था वो आपके जैविक, आपके जो बायोडाइवर्सिटी जो रूल थे उनके अनुसूची के अनुसार इसको पारित किया गया था। और कब पारित किया गया था ये? 2009, 2004, 2010, 2002। तो ध्यान रखिएगा ये किया गया था आपका 2002 में, जिसमें आपके 12 अध्याय और पैंसठ सेक्शन है। कई बार आपसे सेक्शन भी पूछ लिया जाता है, तो ध्यान रखिएगा इसको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? तो ये ध्यान रखिएगा जब आपका जैव विविधता एक्ट पारित कर रहे थे उसी के साथ साथ में आपके जैव विविधता प्राधिकरण की बात भी करी जा रही थी, उसको सुधारने के लिए बात भी करी जा रही थी, जो कि कब करा गया था? उसके अगले साल यानी कि 2003 को। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में कुल कितनी धाराएं हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, कई बार आपसे पूछ लिया जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपके जो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 था उसमें कुल कितनी है आपकी, क्या पूछ रखा है, धाराएं? बासठ, तिरसठ, छियासठ या आपका सड़सठ। जैसे कि मैंने आपको जैव विविधता एक्ट बताया उसमें आपके पैंसठ धाराएं थी, लेकिन जो आपके वन्य जीव संरक्षण अधिनियम है इसमें आपके छियासठ धाराएं थी। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसमें सात अध्याय थे और छियासठ आपकी धाराएं थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्रीय फ्रेमवर्क कन्वेंशन कब लागू हुआ? तो जलवायु परिवर्तन पर जो आपका संयुक्त राष्ट्रीय फ्रेमवर्क था वो कब लागू किया गया था? 21 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे, 19 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे, 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे या 20 मार्च उन्नीस सौ पंचानवे। तो ये आपका किया गया था आपका 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे में, जो कि आप सभी को पता है हमारे जलवायु परिवर्तन आपकी परतें हैं उसमें किसी ना किसी ओजोन परत में छिद्र हो गया था, छेद हो गया था, तो उसकी रक्षा करने के लिए हमारे जलवायु को जो परिवर्तन हो रहा है उसको कम करने के लिए आपकी काम करती है। तो जिसका आपका स्थापना जो की गई थी, लागू जो किया गया था वो 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में कुल कितने अनुसूचियां हैं? तो वन्य जीव संरक्षण जो मैंने आपको अभी बताया जो कि 1972 में आपका आया था, जिसमें टोटल कितनी आपके वहां पर धाराएं थी, तो छियासठ धाराएं थी, और मैंने अध्ययन कितने बताए थे, सात बताए थे अध्याय। अब आपसे आप पूछा रखा है कितनी अनुसूचियां हैं, तो उसमें आपकी छह अनुसूचियां थी। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन किस वर्ष स्थापित किया गया था? अब यहां पर देखो क्या बोल रखा है इसने, प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन तो कब किया गया था ये? 1969, 1982, 1979 या फिर 1989। तो ध्यान रखिएगा ये जो आपका प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन था ये आपका 1979 में किया गया था। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया था? तो अभी आपको पता चल गया कब हुआ था, 1979 में, लेकिन आयोजित कहाँ किया गया था ये भी पूछा जा सकता है। तो स्विट्जरलैंड में, ब्राजील में, अमेरिका में या फिर इंडिया में। तो ध्यान रखिएगा ये आपका स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में किया गया था। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ सत्तानवे यानी कि 1997 किस देश में आयोजित किया गया था? तो प्रथम पृथ्वी सम्मेलन कब किया गया था? वो 1992 में किया गया था, और दूसरा जो आपका किया गया था वो 1997 में, यानी कि पांच साल बाद किया गया था। तो आपकी दूसरे की बात करी जा रही है। पहले तो आप सभी को पता है ब्राजील में जो गया था रियो डी जेनेरो में करा गया था, लेकिन दूसरा कहाँ किया गया था वो आपको अब यहाँ पूछा गया है। तो आपका कहाँ किया गया था? अमेरिका में, स्विट्जरलैंड में, इंग्लैंड में या फिर ब्राजील में। तो ध्यान रखिएगा आपका जो दूसरा चला था 23 से लेकर 27 जून उन्नीस सौ सत्तानवे तक चला था, मैं आपका लिया गया था, और जिसका उद्देश्य जो था वो आपका पूरे के पूरे जो आपका एजेंडा 21 था उसके ऊपर इसके ऊपर पारित किया गया था इसको। और ये आपका कहां पर इसका आयोजित किया गया था? तो ये आपका न्यूयॉर्क अमेरिका में पारित किया गया था। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट आपके 30 क्वेश्चंस थे पर्यावरण कानून से, ओके। तो चलिए अब बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक मेले यानी कि पर्व के बारे में आपके कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन
कि दक्षिण भारत का त्यौहार ओणम संबंधित है। तो दक्षिण भारत में आपके साउथ इंडियन में मनाया जाता है ओणम त्यौहार, वो किस चीज़ से संबंधित है? रावण पर विजय से, दुर्गा द्वारा महिषासुर के वध से, शिव शक्ति से या फिर महाबली से। तो ध्यान रखिएगा ये आपका जो ओणम होता है वो महाबली के स्वागत में मनाया जाता है केरल में। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पापेटी किसका त्योहार है? तो ध्यान रखिएगा ये जो पापेटी होता है ये आपके नए वर्ष के शुभ का आरंभ में आपका मनाया जाता है, जो कि किसके द्वारा मनाया जाता है? पारसी, जैन, सिख या बौद्ध। तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट पारसियों के द्वारा मनाया जाता है नए वर्ष के शुभ आरंभ के ऊपर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, धार्मिक त्योहार डांडिया किस राज्य में उल्लास के साथ मनाया जाता है? तो डांडिया जो है वो आपके कौन से राज्य में मनाया जाता है? गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, गुजरात में जो है वो डांडिया बहुत मशहूर है, वहां पर उल्लास के साथ इसको मनाया जाता है। और कई बच्चे कहते हैं कि सर आपकी वीडियोस का नोटिफिकेशन नहीं मिलता, तो नोटिफिकेशन ना मिलने के कारण होता है यूट्यूब का प्रॉब्लम। ओके, तो उसको दूर करने के लिए मैंने आपका टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप बना रखा है, जिसका लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में आपको पहला कमेंट देखने को मिल जाएगा। वहां पर जाकर आप किसी भी ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। जब भी मैं आपको कोई वीडियो प्रोवाइड करवाता हूं तो वहां पर मैं उसका लिंक शेयर कर देता हूं, तो जैसे ही आपकी वीडियो चल रही होती है लाइव तो आप लाइव आकर उस क्लास को ले सकते हो। ओके, तो दोनों का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है और चैनल आपका कमेंट में पहला कमेंट देखने को मिल जाएगा। आप व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो तो व्हाट्सएप ग्रुप में कर लीजिए, टेलीग्राम में ज्वाइन होना चाहते हो तो टेलीग्राम में भी ज्वाइन हो सकते हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में कुंभ मेला कहाँ लगता है? तो आप सभी को पता है जो कुंभ मेला होता है वो चार स्टेट में लगता है, और जो कुंभ मेला होता है वो मध्य प्रदेश के कौन से राज्य या फिर कौन से शहर में लगता है? तो ग्वालियर, चित्रकूट, रीवा या फिर उज्जैन। तो देखते ही लगा लेना चाहिए था आपको ऑप्शन नंबर फोर्थ उज्जैन में लगता है। चारों स्टेट का मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करा था और एक अर्ध कुंभ मेला भी मैंने आपको बताया था थियोटिकल पोर्शन में। वीडियो देखी होगी तो पता होगा, नहीं देखी है तो वीडियो के नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है उसका, और पहले कमेंट में जहां पर आपको ग्रुप का लिंक मिलेगा उसके साथ ही आपको इस चैनल का भी लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर आप इस चैनल को भी देख सकते हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ही स्थान पर लगने वाले दो महाकुंभ मेले के बीच कितना अंतर होता है? तो आपका देखा होगा आपने एक कुंभ मेला जो भारत के चार राज्यों में लगता है, तो एक ही राज्य में एक कुंभ मेला लगने के बाद दूसरी बार कब लगेगा उसके बीच में समय का कितना अंतराल होता है? छह वर्ष का, दस वर्ष का, बारह वर्ष का या पंद्रह वर्ष का? तो सही आंसर होगा एक ही स्थान के में दो बार कुंभ मेले लगने के बीच में जो समय अंतराल होता है वो बारह वर्ष का होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में होली के त्योहार पर लठमार होली मनाई जाती है। तो होली के पर्व पर उत्तर प्रदेश में एक आपका शहर है जहां पर आपका लठमार होली बहुत मशहूर होती है। तो कौन से राज्य में वो आपका? वृंदावन में या आपका बरसाना में, गोकुल में, या इनमें से कोई नहीं। तो देखो जब भी हम लठ मारते हैं तो क्या करते हैं, बरसा देते हैं। तो इसी हिसाब से आप ध्यान रखिएगा, लठमार जो होली होती है वो बरसाना में खेली जाती है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा वार्षिक मेला ऊँटों के व्यापार के लिए प्रसिद्ध है? तो मैंने आपको बताया था विश्व का सबसे बड़ा ऊँटों का मेला लगता है कहां पर? वो लगता है आपका राजस्थान में। तो पुष्कर मेला, कुंभ मेला, सोनपुर मेला या फिर सूरजकुंड मेला। तो कौन सा है आपका ऊँटों के लिए प्रसिद्ध आपका मेला? वो है पुष्कर मेला। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस स्थान पर कुंभ मेले का आयोजन नहीं किया जाता? तो इन चारों आपको राज्य में से कहाँ नहीं किया जा सकता या नहीं किया जाता? देखो इलाहाबाद में किया जाता है, भोपाल, भोपाल में नहीं किया जाता। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। हरिद्वार और नासिक में भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पोंगल किस राज्य का प्रसिद्ध पर्व है? तो पोंगल जो होता है वो कौन से आपके राज्य का पर्व, प्रसिद्ध पर्व है, त्योहार है? तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक या फिर आंध्र प्रदेश। तो ध्यान रखिएगा ये तमिलनाडु का मशहूर आपका प्रसिद्ध पर्व होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वार्षिक पुष्कर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो अभी मैंने आपको बताया था ऊँटों का सबसे बड़ा मेला होता है और कहाँ मनाया जाता है वो? राजस्थान में। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड के किस मेले से दो गुटों के बीच पत्थर फेंकने की प्रथा है? तो उत्तर प्रदेश के किस मेले में आपके दो गुटों के बीच में पत्थर फेंके जाते हैं? आपका ये फेंका जाता है देवाधुरी मेला में। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था और इंपॉर्टेंट भी है, ध्यान रखिएगा। और दोस्तों जो मैं आपको मेले पढ़ा रहा हूँ वो मैंने आपको पूरा नॉर्मल तरीके से बताया था कि कब मनाया जाता है और कहाँ मनाया जाता है। अगर आपको ट्रिक से जाननी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लगा बता दीजिएगा, सर ट्रिक से भी बता दीजिए, तो मैं आपको सारी की सारी ट्रिक से भी बताने की कोशिश करूंगा ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा याद हो सके। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस त्योहार से में सूरज पूजा की जाती है? तो ऐसा कौन सा आपका त्योहार है जिसमें सूरज की पूजा की जाती है? बुद्ध पूर्णिमा में, होली में, छठ में या दीपावली में? तो सही answer option number third, Chhath Puja, जो कि बिहार का काफी प्रसिद्ध पर्व है, उसमें सूरज की पूजा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक सम्मिलित नहीं है? तो इनमें से आपको एक सम्मिलित बताना है कौन सा नहीं है। पहला आसाम बिहू, बिल्कुल आसाम का बिहू होता है। दूसरा ओणम आंध्र प्रदेश का, बिल्कुल गलत है, जो ओणम होता है वो केरल का होता है। तो सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर है, ये सम्मिलित नहीं था। बाकी पोंगल तमिलनाडु का और वैसाखी पंजाब का बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट है आपका, पुरी की रथ यात्रा किसके सम्मान में निकाली जाती है? तो पुरी की जो रथ यात्रा होती है वो भगवान राम के सम्मान में, विष्णु भगवान के सम्मान में, भगवान जगन्नाथ के सम्मान में या शिव भगवान के सम्मान में? तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, भगवान जगन्नाथ के सम्मान में ये निकाली जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, देवीधुरा मेला लगता है, तो देवीधुरा मेला कहाँ लगता है? तो ये आपका चंपावत जनपद में लगता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से असम में कौन सा त्योहार प्रसिद्ध है? तो इनमें से असम में कौन सा है? दुर्गा पूजा, बिहू। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। असम का एक आपका प्रसिद्ध पर्व है बिहू। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का पुष्कर मेला किस माह में लगता है? आप सभी को पता है ऊँटों का सबसे बड़ा मेला है, राजस्थान में लगता है, लेकिन कौन से मंथ में लगता है? तो ये आपके नवंबर मंथ में लगता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध केला देवी मेला, ध्यान रखिएगा ये केला देवी मेला ही है जो कि कहाँ आयोजित किया जाता है? तो ध्यान रखिएगा ये आपका करौली में आपका आयोजित किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया का सबसे बड़ा मेला है, तो एशिया का जो सबसे बड़ा मेला है वो कौन सा मेला है? आपका पावापुरी का मेला, वैशाली का मेला, बोध गया का या फिर हरिहर क्षेत्र का मेला? तो सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ, हरिहर क्षेत्र का मेला जो होता है वो एशिया का सबसे बड़ा मेला है, जिसको सोनपुर के मेले के नाम से भी जाना जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन पौराणिक और विश्वविख्यात हरिहर क्षेत्र का मेला कहाँ लगता है? जिसको आप सोनपुर का मेला भी कहते हो, वो कहाँ लगता है? वो आपका वो लगता है बिहार में। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, रथ यात्रा का उत्सव कहाँ आयोजित होता है? तो रथ यात्रा जो निकाली जाती है वो कहाँ पर निकाली जाती है? द्वारका में, अयोध्या में, पुरी में या फिर वाराणसी में? तो सही आंसर होगा आपका उड़ीसा के पुरी में निकाली जाती है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर है, भगवान जगन्नाथ के सम्मान में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार का प्रमुख त्योहार है वैसाखी, ओणम, पोंगल या छठ? तो सही आंसर होगा option number fourth, Chhath Puja Bihar का एक प्रमुख त्योहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोसांग उत्सव मनाया जाता है, तो कहाँ मनाया जाता है? ये तिब्बत में, अरुणाचल प्रदेश में, सिक्किम में या फिर केरल में? तो ध्यान रखिएगा आपका ये सिक्किम में मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैसाखी किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? इंपॉर्टेंट है, एक बार अभी आपका रिपीटेशन भी हुआ था लेकिन किसी और तरीके से। तो वैसाखी जो होता है वो सबसे प्रमुख त्योहार है वो आपका पंजाब का। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओणम किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तो कहाँ का है? पश्चिम बंगाल, केरल, कर्नाटक या तमिलनाडु? तो अब तक हमने ओणम की कितनी बात कर ली है, अब तक तो आपको इसका क्वेश्चन आपका रट गया होगा, तो वो है आपके केरल का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, सरहुल पर्व का संबंध किस राज्य से है? तो सरहुल जो आपका पर्व मनाया जाता है ये आपका राजस्थान, झारखंड, मध्य प्रदेश या पश्चिम बंगाल? तो सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, झारखंड में मनाया जाता है। ओके, तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट 26 क्वेश्चन जो कि आपके मेले या पर्व से पूछे जाते हैं। बाकी आपको इसको ट्रिक से जानना है या ट्रिक से याद करने की आपको चाहिए वीडियो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा, मैं आपको ट्रिक के साथ आपको ये वीडियो पूरी की पूरी बना कर दे दूंगा। ओके, आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइएगा कि टोटल क्वेश्चंस में से आपके बिल्कुल कितने सही क्वेश्चंस हुए। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। अगर वीडियो से रिलेटेड किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो, कोई आपका कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आप सभी के मैसेज को ज़रूर आपका रीड आउट करता हूँ। ओके, अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।